कौनसा क्रॉप लगाना चाहिए इसका मार्गदर्शन भी गाउ के सरपंचों को करना पड़ेगा इस बार हमारे देश में 280 लाग टन चावल कोड़ान में पड़ा है तीन साल से और चावल अब ज्यादा रहेगा तो सड़ सकता है क्या आज हमारे देश में चावल इतना ज्या किलो है हमारे देश में 34 रुपे किलो है और हम 10 रुपे किलो सब्सिडी देकर पिछले साल में हमने 60 लाग टन चीनी इंपोर्ट की एक्सपोर्ट की और 6000 करोड की सब्सिडी तीसरी बात गेहू सरप्लस है मक्य मका सरप्लस है 17 रुपे MSP जो मक्य की तो वह भाव अब 10 और 11 रुपे पर आया है क्या क्रॉप पैटन हम बदल सकते हैं हमारे देश में 80 से 90 अजार करोड का एडिवल ऑईल हम इंपोर्ट करते हैं पर आज दुर्बाग्योष हमारे देश में फली का तेलो जवस का तेलो सरसू का तेलो करड़ी का तेलो सोयबिन का तेलो आज कम है तो क् प्रोडक्शन प्रोडक्ट्विटी बढ़ा कर हम इसको कर सकते हैं कि सब संभव है मैं नागपूर में हमारे औरेंजेस होते हैं और मुझे बहुत इच्छा थी कि नागपूर के औरेंजेस एक्सपोर्ट हो मुझे स्वीडन जाना था तो यहां राहूल ठाकरे करके सिदर इसका थाखरे करके बहुत बड़े नेता थे कॉंग्रेस के भी भी है उनका लड़का था बहुत अच्छा काम करता है मैंने घा मुझे दो वैक बरके आप संतरे दो मैं मैं दुदधि गया और दुबई के लोगों को मैंने सब को मेरा अच्छा दुबए बें संम्त तैं हो चाह के लिए और सबको संत्रे दिये अब हमको 6 कंटेनर हमारे बेचे गए और अभी 100 कंटेनर का ओरडर मिलेगा और 32 रुपए किलो संत्रे का बहुत मिल रहा है जबकि यहां हमको 12 रुपे 15 रुपे भी नहीं मिल पा रहा है हमारी आज सब्जिया में एक्सपोर्ट कर सकते हैं हमारे यहां क्रॉप पैटरन को बदलना और यह बात बहुत महांतोपुर्णाय और विश्वनात करार जी को मैं अनुरोत करूंगा कि आप थोड़ा सा जैसे यह विश्व शांती और यह सब बाते फिलोसोफी की बिल्कुल सही है पर हमारे गाओं में किसान आत्मत्या कर रहे विश्वनात जी हैं क्या हम किसानों को सुधार सकते हैं तो मेरा दावा है कि जब तक किसान पेट्रोल डीजल नहीं होगा तब तक क करोल डीटर हमको इथेनौल चाहिए अभी हम साड़े पास सो करोड तक ही पहुचे है और अभी पुना के प्राजवालों ने और रिसर्च किया कि डीजल में दस परसेंट डालेंगे तो और लगेगा और मैंने और यह किया है कि ट्रांसपोर्ट मंत्री होने के नाते इथेन पर चलने वाली बजाज ने बाइक तैर किये टीवेस ने तैर किये वो भी लॉंच कर दिये क्या हमारे गाव का जवान लड़का अपने गाव में चावल से मके से गन्ने से तैयार हुए फिवेल पर अपनी गाड़ी अपनी स्कूटर अगर चलाएगा तो इंडियन आयुल भारत पिटूलिम के पंपों की कोई जरूत नहीं है मैं कोई इंडियन आयुल भारत पिटूलिम के विरूत में नहीं हूँ पर आठ लाक करोण का हम इंपोर्ट कर रहे और प्रदूशन बढ़ा रहे उसके बजाए हम किसानों ने तैयर कि वे इंदन पर जाएंगे तो मेरी एक ही सुझाव है कि डाइवर्सिप्रिकेशन आप अग्रिकल्चर टुवर्ड्स एनर्जी एंड पावर सेक्टर यह विशह विश्वना जी हमें लोगों को जगाने के लिए बहुत अवश्यक है यह अगर होगा और इसमें काफी काम हुआ है हवाई जहाज का इंदन भी कि किसान तैयार कर सकते हैं किसान बिजली भी तैयार कर सकता है किसान मोटर कार बस ट्रक चल सकती है और यह सब सिद्ध हुआ है मैं ट्रांस्पोर्ट मंत्री हूं मैं आपको इसकी सब जानकारी दूंगा तो गाव इससे भी समरुद्धर संपन्द बनेंगे और सबसे इंपोर भाग की यह है कि यह जो मर गया इसका कारण रोड में ब्रीज था उसको कठड़े नहीं बने थे अब प्रशना इसा है कि हमारे गाओं में हमारी लोगों की सुरक्षा करना गाओं में हमें लोगों को हार्थिक दुस्ट्री से रोजगार देना किसानों की खेती को एकोनामिक क्वायबल करना इसके लिए और्गैनिक फॉर्मिंग का भी प्रयोग हुआ है अभी हमारे गाओं में जो कच्रा आप अच्छी बात है जैसे आपने लोगों के बारे में का मैं सभी सरपंचों का अनूरोत करूंगा कि मेरे खुद के घर में अन्बो आया था कि मेरे जानवर मर गए मुझे प्रोडक्शन अच्छा नहीं मिलता था तो यह जो गायक वाड़े बीवी जी वाले पुना में यह एक बार आयर उनने मुझे कहा कि आप पानी टेस्ट करो तो उनके सैंटिस्ट है और मेरे कुए का पानी टेस्ट किया तो ध्यान में आए कि उसमें बहुत हा अगर यह दो बाते की तो हमारा उत्पादन बढ़ जाएगा और इसलिए यह दो बाते करने के बाद आपके जमीन में एन पीपी एन पीपी में के नैट्रोजन फॉस्परोज पोटेस्ट में क्या कम ज्यादा है वो खाट डालिए जो आता वो खाट केमिकल फिटनाजर डाल औरिक कार्बन जो है यह .20 .45 तइस से 40 तन पचीस तन गन्णा हुआ और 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 गेनिक कार्बन हैएं और ऑऔर चाुनिक कार्बन जो आता है वो बायू इफेटलाईजर सित से आता है सेंद्रिये खतों से आता है हम जैसे गाव का पाणी जाव में घर का पाणी घर में कहत क का पानी केत में कहे रहें वैसे गाओ का जितना कचरा है चाहे वो गन्ने का पाचट हो चाहे वो जवारी का हो चाहे गेहु का हो वो गाओ में ही हम अपने खेत में ही पोस्ट खथ तेयर करें और उसको हम और अर्गेनिक इस से भी मैं बालों से एमिनओ एसीड बनाता हूं और एमिनओ एसीड प्लांट बुस्टर है तो वो तिरुपुति से बाल लाके मैं मैं बना दो मैं बहुत परयोक करता हूं तो कभी-कभी एक बार आगे बार राहूर जी और्गानिक फॉर्मिंग और सक्सेस्पुल एग्रिकल्चर क्रियेटिंग मोर एंप्लामेंट पोटेंशेल इन दा रूरल एरिया पर्टिकुली गाव में क्या हो सकता है इसका अध्यान करिए अभी जैसे मैं खादी ग्रामुद जोग से हम हनी के लिए पेटिया दे रहे हैं और जहां हनी इकटा होता है वह क्रॉप को प्रोडक्शन 25 तक्के बढ़ता है अब कितना हनी हम इकटा कर सकते हैं इसलिए गाव में सोलर चर्खा अब यह वरधा में हुआ है कि सोलर चर्खे पर सूत निकालकर उसे साड़ी और सत्तर हजार करोड का MSME और विलेज इंडस्टी के एटम्स को एक्सपोर्ट किया है क्या हमारे गाव में तैयर किवे एक्सपोर्ट कर सकते हैं चोटे जोटे लकडी के खेल बनते हैं वो खिलोने बनते हैं मैं अभी इसके लिए स्पेशल शोरूम शहरों में बना रहा हूं जो गाव के छोटे-छोटे कारागीर तैयर करते हैं कहीं गाव में सिरी कल्चर सिल्क तैयर होता है कहीं गाव में लकडी 12 बलूतेदार जो है लोहार सुतार चमार अभी मैंने पैठनी जो बनती है उसकी जूते चपल वो पैठनी को यूज़ करके बने वे लॉज किये अभ रूरल ट्राइबल एंड एग्रिकल्चर फिल्ड में आर्थिक स्वाधिन्ता आर्थिक स्वातंत्र आर्थिक स्वावल अंभी बज़ब बनाने के लिए यह गाव के सरपंच क्या कर सकते हैं तो सेव मनी इस्टू अन मनी देर आर लॉट अप टेक्नोलोजी विचर अवेले अवेलेबल गाव की स्टेंग क्या है विकने से कौन सा राव मेट्रिल अवेलेबल है उसके आधार पर किसानों की एकोनामिक्स को हम कैसे बदले और गाव को संब्रुद्ध संपन्न कैसे बनाए उनकी पर्चेसिंग पावर कैसे बढ़ा है उसके बिना आत्मनिर भर भारत नहीं बन सकता और सरपंचे यह लीडर है ही जए कैटलिस्ट